हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? मैं हूं अर्चना और आप सबका मेरे चैनल पे स्वागत है। और आज मैं आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूं मूंग दाल के पकौड़े की रेसिपी, जो कि खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। और पकौड़े तो सबको पसंद होते हैं, बच्चे हो या बड़े। और अभी चल रहा है बारिश का मौसम, तो बारिश के मौसम में पकौड़े खाने का अपना अलग ही मज़ा होता है। वैसे तो पकौड़े हमेशा ही अच्छे लगते हैं, लेकिन बारिश के मौसम में चाय के साथ पकौड़े बहुत अच्छे लगते हैं खाने में। तो चलिए हम मूंग दाल के पकौड़े बनाना शुरू करते हैं। तो मूंग दाल के पकौड़े बनाने के लिए सबसे पहले हमें मूंग दाल को भिगो के रखना है। तो मैं यहाँ पे मूंग दाल को दो से तीन घंटे पहले ही भिगो के रख दी थी। आप चाहें तो एक घंटे भी भिगो के रख सकते हैं, इसे बहुत ज़्यादा देर के लिए हमें नहीं भिगोना होता है। बस ये जब तक कि अच्छे से फूल ना जाए तब तक हमें भिगोना है। और जैसे ये अच्छे से फूल जाए उसके बाद हम इसे एक जार में डाल देंगे। और अब हम डाल देंगे इसमें अदरक। तो मैं अदरक को छील के मैं यहाँ पे अदरक को थोड़ा छोटा छोटा कट करके डाली हूँ ताकि आसानी से पीस जाए। उसके बाद हम इसमें डाल देंगे लहसुन। उसके बाद हम यहाँ पे डाल देंगे हरी मिर्च। तो मिर्च आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। उसके बाद हमें इसे पीस लेना है। तो पानी आप इसमें अपने अनुसार थोड़ा थोड़ा करके डालें, इकट्ठे पानी ना डाल दें, नहीं तो पेस्ट गीला हो जाएगा। और इस तरह से हमें पीस लेना है और थोड़ा दरदरा रखेंगे इसे, बहुत ज़्यादा बारीक पेस्ट नहीं बनाना है हमें, थोड़ा सा दरदरा रखेंगे तभी मंगोड़े खाने में मज़ा आता है। और ये देखिए जैसे ही पीस जाएगा उसके बाद हम इसे एक बाउल में निकाल लेंगे। और इसके बाद अब हम इसमें बाकी की चीज़ें ऐड कर लेंगे। तो मैं यहाँ पे डाल रही हूँ प्याज। तो प्याज मैं यहाँ पे थोड़ा सा ज़्यादा क्वांटिटी में डाली हूँ क्योंकि प्याज डालने से बहुत अच्छा सा टेस्ट आता है। और उसके बाद हम डालेंगे इसमें बारीक कटी हुई धनिया की पत्ती। और अब हम डालेंगे इसमें मसाले। तो मसाले में मैं यहाँ पे डाली हूँ आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर। तो मिर्च आप अपने हिसाब से डालें क्योंकि हम हरी मिर्च भी डाले थे। उसके बाद हम इसमें डालेंगे जीरा पाउडर, धनिया पाउडर, आधी छोटी चम्मच गरम मसाला पाउडर और आधी चम्मच हम यहाँ पे डालेंगे आमचूर पाउडर। और उसके बाद हम इसमें डाल देंगे नमक। तो नमक आप अपने स्वाद अनुसार डालें। और सारी चीज़ें यहाँ पे डालने के बाद हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो आप चाहें तो एक चम्मच की सहायता से या फिर हाथों से अच्छे से इसे मिक्स कर लें। और ये देखिए सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई हैं। आप चाहें तो इसमें हरी सब्जियां भी डाल सकते हैं, इसे और भी ज़्यादा हेल्दी बनाने के लिए इसमें गाजर वगैरह डाल सकते हैं आप कट करके। और ये देखिए अच्छे से मिक्स हो गई हैं। तो चलिए अब हम इसे साइड में रख देते हैं और तेल गर्म होने के लिए रख देते हैं। और जब तक तेल गर्म हो रहा है हम यहाँ पे चटनी बना लेते हैं। तो चटनी बनाने के लिए मैं यहाँ पे छोटी जार में डाल रही हूँ धनिया की पत्ती और उसके बाद हम इसमें डाल देंगे हरी मिर्च, लहसुन। और मैं यहाँ पे अच्छा सा टेस्ट के लिए और चटनी में बाइंडिंग के लिए मैं यहाँ पे डाल रही हूँ भुजिया सेव। और उसके बाद हम यहाँ पे डाल देंगे नींबू का जूस, थोड़ा सा हम डालेंगे यहाँ पे पानी। उसके बाद स्वाद अनुसार हम इसमें नमक डाल देंगे और इसे हमें बंद करके पीस लेना है। और यहाँ पे भुजिया सेव डाली हूँ तो इससे बहुत अच्छा सा टेस्ट आता है चटनी में। तो आप इस तरह से एक बार चटनी ज़रूर ट्राई करें। और ये देखिए चटनी हमारी बन के तैयार हो गई है।
और वैसे जब हम अगर भुजिया सेव नहीं डालते तो सिर्फ धनिया पत्ती की चटनी बनाने से क्या होता है, कभी-कभी उसमें से पानी साइड से निकलने लगता है, लेकिन इस तरह से बनाया तो नहीं निकलता है पानी। और ये देखिए साथ ही साथ हमारा तेल भी गर्म हो गया है, तो अब हम इसमें पकौड़े डाल देंगे। तो पकौड़े का साइज़ आप अपने हिसाब से छोटे बड़े कर सकते हैं। और यहाँ पे जैसे ही पकौड़े एक साइड से सिक जाएँगे, हम पलट के दूसरे साइड से भी अच्छे से सेक लेंगे। और बस इसी तरह से हमें इसे पलट पलट के सेक लेना है। और स्टार्टिंग में हमें गैस का फ्लेम हाई रखना है और उसके बाद जैसे ही पकौड़े डाल देंगे हम तेल में, उसके बाद हमें इसे लो टू मीडियम फ्लेम पे सेकना है ताकि पकौड़े अंदर तक अच्छे से सीख जाए। अगर आप पूरे टाइम गैस का फ्लेम हाई रखेंगे तो पकौड़े बस ऊपर से सीख जाएँगे और अंदर से नहीं पके रहेंगे, कच्चे रहेंगे। इसलिए बीच जैसे ही आप पकौड़े डाल दें उसके बाद गैस का फ्लेम मीडियम टू लो कर दें ताकि पकौड़े अच्छे से सीख जाएँ। और ये देखिए पकौड़े अच्छे से सीख गए हैं तो मैं इसे निकाल ले रही हूँ। और बचे हुए पकौड़े भी हम दोबारा से डाल देंगे इसमें। और यहाँ पे पकौड़े डालने के बाद मैं इसमें चार से पाँच हरी मिर्चें डाली हूँ, क्योंकि पकौड़े के साथ हरी मिर्च खाने में बहुत ज़्यादा मज़ा आता है। तो आप इस तरह से एक बार हरी मिर्च को फ्राई करके ज़रूर खाएँ। पकौड़े डालने के बाद हम इसे अच्छे से सीखने देंगे और जैसे ही अच्छे से सीख, एक साइड से सीख जाएगा उसके बाद हम इसे पलट देंगे और इसे चारों तरफ से अच्छे से सीखने देंगे। और हम हरी मिर्च को मैं यहाँ पे पहले ही निकाल ली थी क्योंकि उसे बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, बस तेल में थोड़ी देर के लिए ही हम इसे फ्राई करेंगे। और ये देखिए बस थोड़ा थोड़ा सा फ्राई हुआ था, उसके बाद ही मैं यहाँ पे हरी मिर्च को निकाल ली थी। और बस पकौड़े को हम थोड़ी देर के लिए और फ्राई करेंगे। और जब तक पकौड़े फ्राई हो रहे हैं तब तक आप मेरी वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आप लोग को मूंग दाल के पकौड़े की रेसिपी कैसी लगी। और ये देखिए दूसरा बैच भी हमारा रेडी हो गया है। और ये देखिए हमारे गर्मा गर्म पकौड़े बन के तैयार हो गए हैं। तो आप इसे मूंग दाल के पकौड़े या मंगोड़े भी कह सकते हैं, कई कई जगहों पे मंगोड़े भी कहते हैं इसे। तो आप गर्मा गर्म पकौड़े को चटनी के साथ या सॉस के साथ इंजॉय करें और एक बार अपने घर में ज़रूर ट्राई करें, बहुत मज़ा आता है खाने में। फिर मिलते हैं एक अच्छे से वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।